नमस्कार दोस्त, मैं Manish Verma, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जॉन लॉक के बारे में। जॉन लॉक के बारे में मैं आपको क्वेश्चंस के फॉर्मेट में समझाने वाला हूँ। इसने जो भी अपने थॉट्स दिए हैं उस पर मेन क्वेश्चन यही आता है आपके एग्जाम्स के अंदर। क्या है क्वेश्चन? लॉक के प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत की समालोचनात्मक परीक्षण कीजिए। यानी कि आपको ये बताना है कि लॉक के द्वारा जो प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत दिया गया है वो क्या है और आपको इसकी आलोचना करनी है। नेक्स्ट है प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत का मूल्यांकन कीजिए। मूल्यांकन में आपको सही गलत that means आलोचना ही बताना होता है और इस तरीके से ये क्वेश्चन घुमा के पूछा जा सकता है, या तो इस तरीके से या इस तरीके से। That means जो मेन थ्योरी है या फिलोसफी है जॉन लॉक की, वो Natural Rights के ऊपर है, तो यही आपको बताना है। जॉन लॉक का जन्म इंग्लैंड में कब हुआ था? 29 अगस्त 1632 में हुआ था। 1656 में इसने बीए कंप्लीट करी और 1658 में इसने अपनी एमए कंप्लीट कर ली। हॉब्स के बाद जॉन लॉक ही ऐसा बंदा हुआ जिसने लिबरलिज्म पे अपने थॉट्स दिए और फाइनली इसको उदारवाद यानी कि लिबरलिज्म का क्या कहा जाने लग गया, जनक कहा गया। इससे पहले हमने हॉब्स का जो चैप्टर है उसको कंप्लीट कर लिया है। I hope आपने उस वीडियो को देख लिया होगा। इसके बाद ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाली है। अगर आपने हॉब्स नहीं देखा तो उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जरूर देख लेना। चलिए अब हम ये जानते हैं कि जॉन लॉक को उदारवाद यानी कि लिबरलिज्म का पिता क्यों कहा जाता है। देखिए, जॉन लॉक से पहले हॉब्स के द्वारा अपने विचार दिए गए थे किस पे? स्टेट ऑफ नेचर पे। स्टेट ऑफ नेचर एक ऐसी कंडीशन है जिसको प्राकृतिक अवस्था कहा जाता है और इस प्राकृतिक अवस्था के अंदर हॉब्स के द्वारा इंसानों के बारे में बताया गया कि जो इंसानों का व्यवहार होता है वो काफ़ी क्रूर होता है, यानी कि एक इंसान दूसरे इंसान पे कभी भी अटैक कर सकता है। इसने एक इंसान को झगड़ालू बताया। हॉब्स के ठीक अपोजिट जॉन लॉक के द्वारा एक इंसान को काफ़ी शांति प्रिय वाला इंसान बताया गया। एक इंसान हमेशा शांति में रहता है, उसको सिर्फ अपने काम से मतलब है, वो कभी भी किसी पे अटैक नहीं करता बेमतलब के, वो हमेशा शांत स्वभाव से एक दूसरे से मिलजुल कर रहता है। इसने भाईचारे की बात करी है, इसने झगड़ालूपन की बात करी है। ये बोलता है कि एक इंसान अपनी ज़रूरतों के लिए लोगों से मिलते भी हैं, बातें भी करते हैं और संबंध भी बना के रखते हैं। यानी कि प्राकृतिक अवस्था का सिद्धांत इसने भी दिया है और प्राकृतिक अवस्था का सिद्धांत इसने भी दिया है। इसका स्टेट ऑफ नेचर का जो कंडीशन है वो काफ़ी अटैक यानी कि कह सकते हो कि एग्रेसिव है। इसका जो एक प्राकृतिक अवस्था का जो इंसान है वो एक दूसरे पे अटैक करता रहता है, यानी कि लोगों को डर में जीना होता है इसके स्टेट ऑफ नेचर कंडीशन में। लेकिन जब लॉक ने कहा स्टेट ऑफ नेचर कंडीशन के बारे में, तो इसने कहा कि इंसान को डर में नहीं बल्कि वो शांति में जीते हैं। तो इन दोनों में यही मेन डिफरेंस है। तो स्टेट ऑफ नेचर की कंडीशन से निकलने के बाद जब सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता है हॉब्स और लॉक के अकॉर्डिंग। तो हॉब्स कहता है कि एक राजा बनाया जाता है, बट उस राजा को हटाने का अधिकार लोगों पे नहीं होता। ये चीज़ मैंने आपको हॉब्स के वीडियो में बिल्कुल अच्छे से समझा दी है। लेकिन जॉन लॉक कहता है कि अगर जो Natural Rights है, जो कि मेन क्वेश्चन में दिया गया है, हॉब्स के द्वारा कहा गया था कि लोगों ने अपने सुरक्षा के लिए, अपनी डिफेंस के लिए सभी लोगों ने मिलकर राजा बनाया, यानी कि राज्य बनाया, और वही राज्य इन पे डिफेंस यानी कि सुरक्षा देगा इनको। मेन यही रीज़न था हॉब्स के अकॉर्डिंग। बट राजा वैसा अगर नहीं भी निकला तो लोग विद्रोह नहीं कर सकते, उस राजा को हटा नहीं सकते। इसी वजह से हॉब्स को क्रिटिसाइज भी किया गया। लेकिन जॉन लॉक के द्वारा क्या कहा गया कि राजा को हटाने का अधिकार लोगों को होगा अगर वो राजा लोगों की प्राकृतिक अधिकारों, Natural Rights को डिफेंस यानी कि प्रोटेक्ट नहीं कर पाता है। तो इस तरीके से जो जॉन लॉक के द्वारा प्राकृतिक अवस्था बताई गई, उस प्राकृतिक अवस्था के अंदर जो ह्यूमन नेचर है वो काफ़ी शांति वाला है, क्योंकि इसने काफ़ी एग्रेसिव बताया है और जॉन लॉक ने काफ़ी शांतिप्रिय एक इंसान को बताया है जो बेमतलब किसी पर अटैक नहीं करता। तो इन दोनों का जो स्टेट ऑफ नेचर का कंडीशन है, इन दोनों में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। इन दोनों ने ही बताया है प्राकृतिक अवस्था के बारे में, बट दोनों की जो आइडियोलॉजी है, जो थॉट्स है, वो दोनों की डिफरेंट है। हॉब्स ने बताया था लोगों ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट इसलिए किया क्योंकि उनको डर था। डर किस चीज़ का? कि कोई उनको मार ना दे, है ना, मरने का डर था उनको, क्योंकि लोग डर में नहीं जीना चाहते थे। अब इसी वजह से लोगों ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट करके राज्य को बनाया। लेकिन इसके ठीक अपोजिट जॉन लॉक क्या कहता है कि लोगों ने अपने Natural Rights को प्रोटेक्ट करने के लिए स्टेट को बनाया है, यानी कि लोगों ने मिलकर सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया और जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, यानी जिसको उन्होंने अपना राजा बनाया है, उस राजा को यह कहा गया कि भाई सुन राजा, तेरा मेन काम क्या है, सभी जनता यानी कि लोगों की जो Natural Rights हैं उनको प्रोटेक्ट करना। अब ये Natural Rights क्या है? ये natural rights according to Locke क्या है? राइट टू लाइफ, जीवन का अधिकार, राइट टू लिबर्टी, स्वतंत्रता का अधिकार, और राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार। ये वो अधिकार है जो एक इंसान को ना ही किसी सोसाइटी ने दिया है और ना ही किसी स्टेट ने दिया है। ये अधिकार इंसान जैसी धरती पर जन्म लेता है उसी टाइम उसको ये मिल जाता है। ये अधिकार किसी के द्वारा नहीं दिया गया, इसलिए इन अधिकारों को छीनने का भी अधिकार किसी को भी नहीं है। जो लोग इन तीनों अधिकारों को प्राकृतिक अधिकार कहता है। तो Natural Rights को प्रोटेक्ट करने के लिए लोगों ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया और स्टेट बनाया, और स्टेट को ये कहा गया कि भाई तेरे को प्रोटेक्ट करना है, अदरवाइज लोगों को ये राइट है कि वो हटा सकते हैं। लेकिन होब्स ने रिप्लेस करने का राइट्स नहीं दिया था और जॉन लॉक ने रिप्लेस करने का राइट दिया है। क्लियर है यहाँ पे? चलिए, जॉन लॉक के अनुसार मनुष्य एक विवेकशील प्राणी है, उसके पास अपनी बुद्धि है और उसी बुद्धि, उसी रीजन के बेस पे उसके पास कुछ राइट्स हैं और ये राइट्स उसके जन्म से उसको मिली रहती है। ठीक है, वो एक नैतिक इंसान है। लेकिन होब्स क्या कहता है कि एक इंसान काफ़ी मतलब कि झगड़ालू है, कपटी है, एक दूसरे पे अटैक करते रहता है, काफ़ी अग्रेसिव इसने बताया। इसके ठीक अपोजिट जो प्राकृतिक अवस्था में लोक का जो एक इंसान है वो क्या है, नैतिक रास्ते पे चलता है, लेकिन होब्स का अनैतिक रास्ते पे चलता है, ठीक है। इसलिए इसने बताया एक सामाजिक प्राणी, यानी कि एक इंसान एक अकेले ना रहकर समाज में सभी के साथ मिल के रहने वाला एक इंसान है। इसलिए लोक के अकॉर्डिंग शांतिमय जीवन होता है स्टेट ऑफ नेचर के कंडीशन में, यानी कि प्राकृतिक अवस्था के अंदर। इसलिए लोगों ने मिलकर एक राजनीतिक समाज यानी कि पॉलिटिक्स को बनाया, अपनी सहमति देकर एक राज्य को बनाया। इसके बाद मनुष्य को ईश्वर ने विवेक प्रदान किया है और इस विवेक के वजह से लोगों को पैदाइशी कुछ राइट्स दिए गए हैं। पैदाइशी राइट्स ये किसी स्टेट के द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा नहीं दिया गया, एक इंसान को जन्म से ही अपने आप मिल जाते हैं। वो क्या है, जॉन लॉक की मान्यता है कि व्यक्ति के अधिकार पैदाइशी हैं, जिसमें right to life, right to property और राइट टू लिबर्टी, ये तीन राइट्स इंसान के पास है और ये रहेंगे ज़िंदगी भर तक। तो जॉन लॉक ने ये सारी अपनी थॉट्स अपने book two treatises of government जो कि 1690 में आई थी उसके अंदर इसने दी है। तो इस बुक का नाम जरूर याद रखना जो कि जॉन लॉक की बुक है ये। नेक्स्ट क्या कहता है, ये प्राकृतिक अवस्था के समाज का अस्तित्व ये स्वीकारता है। That means nature of state की जो कंडीशन है, हॉब्स की तरह ये भी मानता है कि हाँ कुछ ऐसी कंडीशन हुआ करती थी, बट हॉब्स और इसके विचारों में डिफरेंस पाया जाता है। क्लियर है यहाँ पे? विवेक पर आधारित, यानी कि इसने लोगों को विवेक सम्मत माना है, यानी कि एक इंसान में बुद्धि होती है और जिस इंसान में बुद्धि है वो क्यों दूसरों से पंगा लेगा भाई, वो शांति से रहेगा ना, उसको मरने का डर तो रहेगा ही रहेगा। इसलिए इसने एक इंसान को शांति वाला और होब्स ने बताया है एग्रेसिव, जो दूसरों पे कभी भी अटैक कर सकता है। जॉन लॉक का जो प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत है वो क्या है, चलिए अब हम ये समझते हैं। देखो जॉन लॉक ने प्राकृतिक अधिकारों के बारे में बताया है। क्या बताया उसने कि अधिकार मनुष्य में प्राकृतिक रूप से जन्मजात है। मैंने आपको बताया ना कि ना ही किसी स्टेट ने दिया है, ना ही किसी सोसाइटी ने दिया है, ना ही किसी इंसान ने दिया है। यह अधिकार इंसान को जन्मजात नेचर ने दिया है। Natural rights उस राइट्स को कहा जाता है जो किसी और के द्वारा धरती पे नहीं दिया जाता, ये नेचर ने खुद ही दिया है हमें। जैसे कि हवा, पानी, सूरज की रोशनी, ये किसी इंसान ने दिया है या सोसाइटी या स्टेट ने दिया है, ये नेचर ने दिया है। सेम ऐसे ही Natural Rights है जो एक इंसान को नेचर ने दिया है। अब जीवन का अधिकार किसी इंसान ने तो दिया नहीं है भाई, वो तो भगवान या नेचर कह सकते हो आप। जीवन का अधिकार हो गया या प्रॉपर्टी। अब बोलोगे प्रॉपर्टी धन दौलत तो नहीं है, इस प्रॉपर्टी का मतलब आपकी बॉडी से है, ठीक है। तो प्रॉपर्टी का राइट, लाइफ का राइट और लिबर्टी, आपको नेचर ने अपने आप में लिबरल बनाया है, आपको पूरी लिबर्टी है, तो ये कोई छीन नहीं सकता बॉस, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये अधिकार जन्मजात आपको मिलता है।
हिंदी मीडियम वाले बच्चे इधर और इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे इधर देखना, मैंने दोनों ही मीडियम में यहाँ पे लिख दिया है क्योंकि एक टाइम पे मैं एक ही लैंग्वेज में इसको रीड करूंगा। इसी आधार पे जॉन लॉक कहता है कि ये जो अधिकार है ये नेचुरली है, ये प्राकृतिक है, ये अधिकार अपरिवर्तनशील है, इसको कोई चेंज नहीं कर सकता, ये नेचुरली है। ये अधिकार समाज की देन है और इन अधिकारों का जो पालन है वो एक सभ्य समाज में ही हो सकता है, ये सिविलाइज सोसाइटी में हो सकता है, स्टेट ऑफ नेचर की कंडीशन में नहीं हो सकता। स्टेट ऑफ नेचर की कंडीशन में लोगों को ये राइट्स मिले हुए थे, नो डाउट उसमें। तो क्या ज़रूरत थी स्टेट बनाने की भाई, क्योंकि हॉब्स की तरह जो जॉन लॉक का सिद्धांत है स्टेट ऑफ नेचर का, उसमें लोगों को कोई खतरा तो था नहीं, सब शांतिप्रिय रह रहे थे। बस दिक्कत इस बात की थी कि अगर स्टेट ऑफ नेचर की कंडीशन में लोगों के Natural Rights का कोई वायलेंस कर देता तो उस कंडीशन में वो किसके पास जाते, कोई अथॉरिटी तो थी नहीं, ना स्टेट ना पुलिस ना कोई ऐसी व्यवस्था जो लोगों को न्याय दे सकती थी। इसीलिए लोगों ने सिर्फ अपने Natural Rights को प्रोटेक्ट करने के लिए स्टेट बनाया। ये है जॉन लॉक का सोशल कॉन्ट्रैक्ट का थ्योरी। क्लियर है यहाँ पे, ये आपको समझ में आ गया। चलिए अब हम ये देखते हैं जॉन लॉक के तीन प्राकृतिक अधिकार वो कौन से हैं और इसने ये क्यों दिए हैं और इसमें क्या बताया है। सबसे पहला है जीवन का अधिकार, राइट टू लाइफ। जीने का अधिकार हम सभी को है। ये अधिकार एक इंसान से या किसी अमीर या गरीबी से या राज्य से या समाज से बिल्कुल भी नहीं मिलता। ये जैसे हम जन्म लेते हैं तो ये नेचर से मिला है हमें, तो किसी को भी ये राइट्स नहीं है कि कोई भी आपको जीने से रोक दे। तो राइट टू लाइफ आपके पास है और इस राइट को कोई आपसे छीन नहीं सकता। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, स्वतंत्रता का अधिकार यानी कि राइट टू फ्रीडम या राइट टू लिबर्टी। हम सभी स्वतंत्र हैं और एक इंसान किसी दूसरे के अंडर में काम नहीं कर सकता। एक इंसान को इंडिविजुअली नेचर ने बिल्कुल लिबरल बनाया है, अब जो उसका मन करे वो वो कर सकता है, वो दूसरे को नुकसान ना पहुंचाए। इसी में एक नेचर ऑफ स्टेट की कंडीशन में अब ये बताता है कि एक इंसान शांतिप्रिय रहता है तो इसलिए वो दूसरे को नुकसान क्यों ही पहुंचाएगा। इसलिए एक इंसान बिल्कुल लिबरल है, वो किसी के अंडर में कोई काम नहीं कर सकता और ना ही वो करना चाहता है, इसलिए उसको पूरी लिबर्टी नेचर ने दी है, ना कि किसी इंसान ने दिया है। तो जब इंसान ने दिया ही नहीं है तो उसकी लिबर्टी छीनने का अधिकार किसी सोसाइटी और ना ही किसी स्टेट को है। नेक्स्ट है संपत्ति का अधिकार। जॉन लॉक ने अपनी बुक में इन तीनों राइट्स की बात करी है, बट सबसे ज़्यादा संपत्ति के अधिकार की बात करी है, राइट टू प्रॉपर्टी। अब यह प्रॉपर्टी क्या है? धन दौलत तो उस टाइम थी नहीं भाई इतना कि नहीं भाई अंबानी अडानी की तरह बहुत बड़ा धन दौलत हो, गाड़ी घोड़ा बंगला हो, ये सब तो नहीं था। लेकिन ये जो आपकी बॉडी है, जॉन लॉक बताता है कि एक इंसान की जो बॉडी है यही तो उसका मेन प्रॉपर्टी है भाई, क्योंकि एक इंसान के पास आज जो भी है, आज जो भी प्रॉपर्टी है, उस प्रॉपर्टी के वजह से इंसान नहीं है, बल्कि उस इंसान के वजह से वो सारी प्रॉपर्टीज हैं। इसलिए जॉन लॉक कहता है कि एक इंसान की जो बॉडी है वो अपने आप में एक प्रॉपर्टी है, तो इस प्रॉपर्टी को ख़त्म करने का अधिकार किसी को भी नहीं है। और अगर एक इंसान अपनी मेहनत से कुछ और चीज़ें इकट्ठी करता है तो वो भी एक इंसान की प्रॉपर्टी कहलाती है, तो उसको कोई कैसे अलग कर सकता है दोस्त। रोमन साम्राज्य में या रोमन एम्पायर के टाइम या रोमन जो इटली की कैपिटल है उस टाइम से कानून चला आ रहा था। उस कानून के अकॉर्डिंग क्या है, व्यक्तिगत संपत्ति का उदय उस समय हुआ, यानी कि एक इंडिविजुअल इंसान के पास भी अपनी एक प्राइवेट प्रॉपर्टी हो सकती है। इस विचारधारा या इस आइडियोलॉजी का इमरजेंस उस टाइम हुआ क्योंकि जॉन लॉक एक लिबरल यानी कि कैपिटलिस्ट है, तो जाहिर सी बात है कि होब्स की तरह ये भी प्राइवेट प्रॉपर्टी की बात करेगा। जब व्यक्तियों ने वस्तुओं पर अनधिकृत कब्जा कर लिया, यानी कि जब लोगों ने अलग अलग वस्तुओं पे, अलग अलग कमोडिटीज़ या गुड्स पे या सामानों पे ये कहने लगे कि भाई ये तो मेरा है। मान लो कि आपको भूख लगी है तो आपने उस टाइम खाना खा लिया, लेकिन आपको इस चीज़ की चिंता हुई कि भाई आज तो खा लूँगा, कल भी तो भूख लगेगी, और आपने उसी चीज़ को कल के लिए बचा लिया। तो जो चीज़ आपने बचाया है ये चीज़ आपकी प्रॉपर्टी कहलाई, ताकि कल उस टाइम जब आपको भूख लग रही होगी तो आप उस टाइम भी खा सकते हो। क्लियर है यहाँ पे? तो वही आपकी प्रॉपर्टी है। आप चाहे उसको अपने सही तरीके से अपनाया हो है या गलत तरीके से अपनाया हो। क्लियर है यहाँ पे? तो इस तरीके से रोमन विधि उनको प्रॉपर्टी कहता है। बट जॉन लॉक ने क्या कहा, नहीं, जो अनधिकृत रूप से जो अपनाया जाता है, जो ऑक्यूपाइड किया जाता है, जो कब्जा कर लिया जाता है, वो प्रॉपर्टी बिल्कुल भी नहीं होती। और जॉन लॉक ने इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया है। क्लियर यहाँ पे? और इसने ये कहा कि व्यक्ति का शरीर जो उसकी बॉडी है वही उसकी एकमात्र संपत्ति है। जब व्यक्ति अपने लेबर से, अपनी मेहनत से कोई वस्तु अर्जित करता है, कोई मेहनत करके उसको बनाता है या प्राप्त करता है, वही चीज़ उसकी प्रॉपर्टी बन जाती है। बट अनधिकृत रूप से या इलीगल तरीके से अगर वो उसको अपना ले तो वो उसकी प्रॉपर्टी नहीं होती, उसकी बॉडी अपनी प्रॉपर्टी है। जॉन लॉक का यहाँ पे ये कहना है। जॉन लॉक ने क्या कहा आगे चल के देखिए आप, जिस चीज़ को मनुष्य ने अपने शारीरिक श्रम द्वारा प्राप्त किया उस पर उसका प्राकृतिक अधिकार है। अब आपने मेहनत करके सौ रुपये कमाया तो ये सौ रुपये दोस्त आपका है। अब स्टेट या सोसाइटी या कोई इंसान इस सौ रुपये को आपसे कैसे छीन लेगी? इसको तो आपने मेहनत करके कमाया है ना, चोरी करके लाओगे तो स्टेट छीन लेगी, पुलिस आ जाएगी उस जगह पे। तो जॉन लॉक कहता है अगर मेहनत का पैसा है तो आपसे कोई नहीं छीनेगी, यही आपकी मेन प्रॉपर्टी बन जाएगी। क्लियर है यहाँ पे? इसके बाद सेवाइन क्या कहता है कि मनुष्य वस्तुओं पर अपनी आंतरिक शक्ति व्यय करके, यानी कि आंतरिक शक्ति मतलब जो आपके पास स्टेमिना है, जो आप मेहनत करते हो, एक मजदूर मजदूरी करके एक घर बना के पैसा कमाता है, तो सेम इसी तरीके से एक आंतरिक शक्ति आप खर्च करते हो, वहाँ पे अपनी एनर्जी वेस्ट करते हो, इन्वेस्ट करते हो, उसी एनर्जी को लगाने के बाद आपको जो मिलता है वही आपकी सेम आप प्रॉपर्टी कह सकते हो। ये कह रहा है सेवाइन। तो जॉन लॉक के लिए भी निजी संपत्ति का आधार एक साझी वस्तु पर व्यय की गई श्रम शक्ति, दैट मीन्स जो लेबर आप लगाते हो, जो मेहनत करते हो किसी चीज़ को कमाने के लिए, अर्न करने के लिए, वही आपकी प्रॉपर्टी है। और आज मैं मेहनत कर रहा हूँ इतनी, आप सभी को टॉपिक को समझा रहा हूँ, तो मेरी प्रॉपर्टी क्या है? आप सबका प्यार जो मुझे सेटिस्फैक्शन देती है। इससे बड़ी मेरे लिए और क्या ही बात हो सकती है यार। तो आप सबके द्वारा जो मिला गया प्यार है वही मेरी प्रॉपर्टी है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि जॉन लॉक ने क्या कहा है कि जो प्रॉपर्टी का राइट है वो दो तरीके से लोगों को मिलता है। पहला तरीका कौन सा है? प्राकृतिक संपत्ति, और दूसरा है निजी संपत्ति। नेचुरल जो प्रॉपर्टी है ये एक इंसान को नेचर से मिली है। जैसे अब भाई, अब नदी, पानी, समुद्र, जहाँ पे आप जगह नेचुरल रिसोर्सेज, ये सभी थोड़ी है कि स्टेट ने आपको दिया है, ये तो नेचर ने दिया है भाई, है ना। तो आपको उसको यूज़ करने का पूरा अधिकार है, बट कोशिश यही हो कि आप उसको बर्बाद ना करो। जॉन लॉक कहता है अगर आप उसको बर्बाद करके ख़त्म कर देते हो तो यहाँ पे आपको दंड दिया जाएगा। अब हम मान लो कि आज भी है ना पॉलिसी भाई कि हमें पानी वेस्टेज नहीं करना चाहिए, अब सरकार भाई वहाँ पे आ जाएगी भाई डंडा दे देगी, पानी को वेस्टेज कर रहा है भाई। तो जैसे कि आप मान लो आपको गाड़ी चलाने का अधिकार है लेकिन पॉल्यूशन करने का अधिकार नहीं है, इससे एनवायरनमेंट ख़राब होगा और, और लोग इससे अफेक्टेड होंगे। तो जॉन लॉक यहाँ पे यही कहता है कि नेचुरल तरीके से भी कुछ प्रॉपर्टीज़ दी गई है जो कि नेचर ने प्रोवाइड किया है। एंड इसके बाद है प्राइवेट प्रॉपर्टी। ये वो प्रॉपर्टी है जो एक इंसान अपनी मेहनत से अर्न करता है, ठीक है, ये होता है प्राइवेट प्रॉपर्टी। क्योंकि जो प्राकृतिक संपत्ति है, जो नेचुरल जो प्रॉपर्टी है, इस पर एक इंसान का नहीं दुनिया के सभी इंसान का राइट्स है। अब महासागर है, समुंदर है, है हवा है, सूरज की रोशनी है। अब कोई बोल सकता है कि भाई हवा भाई सांस मैं ही लूँगा, सिर्फ ऑक्सीजन मैं ही लूँगा और कोई नहीं लेगा, इस पर तो सबका राइट्स है ना यार। एंड संपत्ति मानव को स्थान, शक्ति और व्यक्तित्व के विकास के लिए अवसर प्रदान करती है। और नेक्स्ट पॉइंट जॉन लॉक ये कहता है कि मनुष्य को संपत्ति संचित यानी कि इकट्ठा करने का पूरा अधिकार है। जॉन लॉक की इस बातों के वजह से उसको पूंजीपति सोच का कहा जाता है, क्योंकि अब क्या है ना भाई, पूंजीपति के अंदर सभी को छूट होती है कि जितनी संपत्ति चाहो इकट्ठी कर लो। अब इसी कंडीशन में क्या होगा, एक इंसान चाहे शोषण के करके कर रहा हो, एक्सप्लोइटेशन करके कर रहा हो, ये तो अमीर बन जाएगा भाई, अब ये पुअर रह जाएगा। इसी वजह से इसको क्रिटिसाइज भी किया जाता है कि इसकी जो सोच है वो कैपिटलिज्म को प्रमोट करने की सोच है। प्रॉपर्टी इकट्ठी करो, और कैपिटलिज्म या उदारवाद क्या कहते हैं, प्राइवेट प्रॉपर्टी की बात करते हैं। सेम इसने भी इसी चीज़ की बात करी है। और इसने अपनी बुक में लाइफ और लिबर्टी का जो राइट्स है उनको कम और प्रॉपर्टी के राइट्स को ज़्यादा ही इंपॉर्टेंस दे दिया भाई, इस वजह से इसको आलोचना की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है ये कि जो प्राकृतिक कानून है तो दूसरे व्यक्ति के अधिकार क्षेत्र में अगर कोई इंटरफेयर करता है तो ये उसको एक्सेप्ट बिल्कुल भी नहीं करते। जॉन लॉक ने संपत्ति अर्जन में श्रम का महत्व जो है, यानी कि एक इंसान अपनी लेबर से कोई चीज़ प्राप्त करता है, कोई वेल्थ या धन दौलत, तो उसकी इम्पोर्टेंट बताता है जॉन लॉक, क्योंकि उसकी मेहनत से वो अर्जित की गई है, इसलिए वो चीज़ उसकी है। जॉन लॉक के द्वारा Natural Rights का जो कॉन्सेप्ट है ये समझ लेने के बाद चलिए अब हम ये समझते हैं कि जॉन लॉक को किस आधार पे क्रिटिसाइज किया जाता है। आलोचना का जो सबसे पहला पॉइंट है चलिए वो देखते हैं। जॉन लॉक क्या कहता है कि जो अधिकार है वो स्टेट और सोसाइटी से पहले दिया गया है लोगों को।
जिसमें वो लिबर्टी, लाइफ और प्रॉपर्टी को बोलता है। बट एक्चुअली में आज के टाइम पे क्या माना जाता है कि लोगों को जो राइट्स है वो एक स्टेट से ही मिलता है। अगर आज देखें हम जो फंडामेंटल राइट्स है वो हमें संविधान यानी कि स्टेट के द्वारा दिया गया है, उसका वॉयलेंस होता है तो हम सीधे सुप्रीम कोर्ट तक जा सकते हैं। बट जॉन लॉक क्या कहता है कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया है हमने, स्टेट बनाया है, वो इसको प्रोटेक्ट करेंगे, बट ये जस्ट एक इमेजिनेशन है। आज अगर किसी को राइट्स मिला है तो वो स्टेट यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन से ही मिला है, इसके बिना किसी भी इंसान को राइट्स नहीं मिल सकता। आपको आंसर में ये बताना है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, संपत्ति के अधिकार पर इसने बहुत विस्तार बहुत अच्छे से लिखा है। काफ़ी इसने कैटेगरीज, जैसे कि इसने बताया प्राइवेट प्रॉपर्टी भी होती है, नेचुरल प्रॉपर्टी भी होती है, अलग अलग तरीके से इसने बहुत विस्तार से लिखा। बट इसने राइट टू लाइफ और राइट टू लिबर्टी पे इसने ज़्यादा कुछ नहीं लिखा है, यानी कि इसने राइट टू प्रॉपर्टी पर ज़्यादा जोर दिया है। इसी वजह से इसको एक कैपिटलिस्ट या एक पूंजीपति कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, प्राकृतिक अधिकारों में परस्पर विरोधाभास। देखो एक जगह पर यह कहता है कि Natural Rights में एक इंसान की लाइफ, प्रॉपर्टी और लिबर्टी आती है, बट ये होगा फर्स्ट कंसेप्ट। बट दूसरी तरफ जॉन लॉक ने यह भी कहा कि जो प्रॉपर्टी का राइट है इसका जो मेन आधार है वो व्यक्ति का श्रम है। अब जो Natural Rights है वो तो जन्मजात मिले हुए हैं, इसमें एक लेबर की क्या जरूरत है, समझे? यानी कि एक आप इंसान को मेहनत क्यों करना भाई प्रॉपर्टी अर्जित करने के लिए, ये तो नेचुरली है ना। तो एक जगह पे ये तो नेचुरल की बात कर रहा है प्रॉपर्टी के राइट में, और एक जगह ये कहता है कि ये जो राइट है प्रॉपर्टी की वो एक इंसान को लेबर करने यानी कि मेहनत करके मजदूरी करके मिली है। तो दोनों जगह पे ये क्लियरिटी के साथ नहीं बता पाया, इस वजह से इसको क्रिटिसाइज किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत पूंजीवाद का रक्षक है। क्यों? क्योंकि ये बोलता है कि एक इंसान अपनी श्रम से जितनी चाहे उतनी संपत्ति इकट्ठी कर सकता है। सोसाइटी के अंदर इक्वालिटी का जो प्रिंसिपल है इस पर इसने जोर बिल्कुल भी नहीं दिया, इस वजह से इसको क्रिटिसाइज भी किया जाता है, इसलिए इसको एक पूंजीपति कहा जाता है। क्या कहा इसके द्वारा? देखो, जिस घास को मेरे घोड़े ने खाया, मेरे नौकर ने काटा, मैंने छीला, वह मेरी संपत्ति है। यानी कि जिसको मैंने अपनी मेहनत से कमाया, जिसको मैंने मेहनत से अपनी अर्जित करी, इकट्ठा किया, सुरक्षित किया अपने लाइफ के अंदर, अब वो मेरी ही संपत्ति है, उसके ऊपर किसी दूसरे का अधिकार नहीं है। यानी कि जो मेरी प्रॉपर्टी है वो मेरा है। और कैपिटलिज्म के अंदर यही होता है, मेरा तेरे की भावना, अमीर गरीब की भावना, इसलिए इसको क्रिटिसाइज किया जाता है। अब देखो जॉन लॉक एक कैपिटलिस्ट है, इसलिए उसने इक्वलिटी पे बात ना करके सिर्फ लिबर्टी की बात की। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, जॉन लॉक के अधिकारों का क्षेत्र सीमित है, उसने सिर्फ लाइफ, प्रॉपर्टी और लिबर्टी की बात की। बट आज के टाइम पे राइट टू एजुकेशन की बात की जाती है, राइट टू रिलीजन की बात की, की जाती है, राइट टू कल्चर, तमाम तरह के अलग अलग राइट्स हैं आज, बट उसने लिमिटेड राइट्स की बात करी है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, लोग आर्थिक असमानता की तो बात करता है यानी कि जो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी है इसकी बात तो करता है, लेकिन उसे दूर कैसे किया जाए इसकी उपाय की बात बिल्कुल भी नहीं करता। यही वो वजह है जिसकी वजह से जॉन लॉक को एक कैपिटलिस्ट और इसकी आलोचना की जाती है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि हॉब्स के बाद जॉन लॉक के द्वारा जो स्टेट ऑफ नेचर का कंडीशन दिया गया वो हॉब्स से काफ़ी अलग है, और इसने जो बताया एक स्टेट के बनने से लेकर Natural Rights का जो तरीका, इसने कहीं ना कहीं पहली बार ऐसा हुआ कि लोगों को राइट्स की बात करी और लोगों के अंदर अधिकारों को लेकर लोगों को जागरूक किया, और इसी वजह से इंग्लैंड में, यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर लोगों में एक अवेयरनेस फैला और लोगों ने राइट्स की बात करी। कई क्रांतियों का स्रोत जॉन लॉक बना। आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। क्लासिकल पॉलिटिकल फिलोसफी का मैंने पूरा चैप्टर कंप्लीट करवा दिया, सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी चैप्टर्स का, यानी कि एक से लेकर फोर्थ यूनिट तक आप जाके देख सकते हो। ये वीडियो आपको कैसे लगी नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताना। क्लासिकल पॉलिटिकल फिलोसफी के जो main important question with answer दिए गए हैं नोट्स के रूप में, उसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। नोट्स बहुत पसंद आएंगे आपको, उसी नोट्स में से आपके सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आने वाले हैं। इस वीडियो के देख लेने के बाद अगर आपने उस नोट्स को पढ़ लिया, पूरा टॉपिक आपका अच्छे से भेजे में घुस जाएगा, एग्जाम में पूरा धज्जियां उड़ा कर आ जाओगे। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ये वीडियो कैसी लगी नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। अगर चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन जरूर करना। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अपना प्यार जरूर बनाए रखना। जय हिंद, जय भारत।